दोस्तो मुझे पता है आप सब लोगडाउन में बोर हो रहे हैं तो मैं आपकी बोर्यत दूर करने के लिए लाया हूँ HelloF इंडियाज लीडिंग सोशल मीडिया प्लैट्फोम हेलो एप पे आपको मिलेंगे ट्रेंडिंग, न्यूज, फणी, एजुकेशनल, कुकिंग, डान्स और भी बहुत सारी वीडियो इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट्स ओफ यूर फेवरेट सेलिबिरिटीज तो देर किस बात की है, अभी डाउनलोड करो हेलो एप और करे अपनी बोरेट का खात्मा रेणुका की शादी कुछी दिनों पहले शास्त्री नगर में हुई थी रेणुका बहुती आलसी लड़की थी, वो दिन भर बैट पर सूती रहती या फिर मेगेसिन पढ़ती रहती और घर के काम भी धीरे धीरे ही करती एक दिन उसकी सास उसके पास आती है बहु, आज बेसन का चिला बना दे, बड़ा मन कर रहा है हाँ, मम्मी जी, बनाती हूँ थोड़ी देर में थोड़ी देर में? अरे थोड़ी देर में तो रात के खाने का वक्त हो जाएगा बहु अच्छे मम्मी जी, तो फिर आप रात का खाना ही खा लीजीगा न? ये भगवान, कैसी आलसी बहु मिली है मुझे, हरे काम को बस टालती ही रहती है रेणुका दिन भर बस आलस पना ही करती रहती एक बार रात की खाने पर सब बैठे हैं, तो रेणुका का पती कहता है अरे, ये क्या? आज फिर से करेला? रेणुका हफ़ते में तीसरी बार ऐसा हुआ है कि करेला बन रहा है कुछ भी बना लिया करो, अरे, इतनी सारी सबजी मिलती है मार्केट में हाँ, पर अब कौन मार्केट जाएं और सबजी लेकर आएं इसलिए जो था घर पर वही बना दिया बहु फ्रिज खोल कर देखती तो पता चलता कि सारी सबजीया रखी होती है पर तुम्हारा आलस पन खतम हो तो तुम्हारी नजर जाए ना विशाल कमरे में आकर रेणुका से पूछता है रेणुका मैंने कहा था तुमसे कि मेरे लिए रुमाल ले आना मेरे सारे रुमाल खराब हो गया है तुम ले आई क्या आज नहीं गई कल ले आऊंगी ओफो पिछले चार दिनों से मैं यही सुन रहा हूँ बिना रुमाल के ओफिस जाना पड़ रहा है तुम तो बहुत ही आलसी होती जा रही हो रेणुका आपको रुमाल की जरुरत है ना तो खुदी खरी लीजी ना हाँ अब वही करूँगा तुम्हारे भरो से बैठा रहा तो कुछ नहीं होगा एक दिन दर्वाजे पर बैल बज रही होती है और रेणुका सोफे पर बैठी होती है पर आलस में दर्वाजा खोलती ही नहीं अरे बहु कितनी देर से बैल बज रही है क्या कानों में रुई डाल कर बैठी हो जो सुनाई नहीं दे रही बैल मम्ही जी अब आप आ ही गई है तो आपी खोल दीजे ना दर्वाजा क्यों मुझे ताना मार कर और देर कर रही है अरे वाह उल्टा चोर को तवाल को डाटे सास दर्वाजा खोलती है तो उसकी पडोसन दर्वाजे पर खड़ी होती है दर्वाजा खोलने में इतनी देर क्यों हो गई सब सो गई थी क्या और यह भी कोई वक्त है क्या सोने का हाँ अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है आईए आईए आप लोग अंदर आईए ओफो इन सब को भी अभी आना था अब मम्मी जी लगा देंगी मेरी ड्यूटी के चिन में बहू पकोड़े तल दे बहू चाय बना दे अरे बहू सो गई क्या कबसे आवास दे रही हूँ जा चाय बना कर लिया हाँ मम्मी जी अभी जाती हूँ थोड़ी देर में सास रेणुका को आँख दिखाती है मतलब थोड़ी ही देल लगेगी चाय बनाने में, अभी ले आती हूँ, बस चटपट रेणुका रस्वे में जाती हैं, और इसी आलसी पन में वो चीनी की जगर नमक डाल देती है जैसे ही सब चाय का घोंट भरते हैं, चाय थूप देते हैं थू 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 ये कैसी चाय बनाई है तूने रेणुका, इसमें तो सारा नमक भरा है हाँ, और ये पकोड़े, इसमें इतनी मिर्च है कि मेरी तो हालती खराब होगे खाकर और रेणुजी, आपकी खातिरदारी में पहले तो कभी कोई कमी नहीं रहती थी पर जब से आपकी ये बहु आई है ना, मामला कुछ गड़ बड़ा सा गया है हाँ, हाँ, जहां आप इतनी अक्टिव है, वहीं आपकी बहु एकदम आलसी, एकदम राम मिलाई जोड़ी लगती है अच्छा जी, चलते हैं अब, नमक वाली चाय पिलाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सब वहाँ से चले जाते हैं अरे तुने तो मेरी ना की कटा दी बहु, वे लोग क्या सोच रहे होंगे मेरे बारे में ममी जी, मैंने तो शक्र ही डाली थी, पता नहीं नमक कैसे बन गई शक्र शक्र नमक नहीं बना बहुरानी, तुम्हारा ये जो आलसपना है ना, ये उसी का नतीजा है सॉरी ममी जी, अब मैं ये आलसपन छोड़कर सारे काम अच्छे से मन लगा कर करूंगी